प्यारे दोस्तों क्या एक और गोड़े की दोस्ती हो सकती है? और अगर हो जाए तो उसका नतिजा क्या निकलता है? तो ऐसे में आज हम आपको एक लड़की के बारे में बताएंगे जो की अपने गोड़े के साथ सोती है हर रात ये लड़की इस घोड़े के साथ क्यों सोती है और घोड़े के साथ इसका क्या रिष्टा है इस लड़की की शर्मनाक हकीकत जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखेगा तो इसलिए वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि वीडियो को लाइक जरूर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें तो चलिए बिना वक्त खराब कि ये वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों कहा जाता है कि इनसान और जानवर का साथ बहुत पुराना है इनसान को हमेशा अपने काम के लिए उसके सहारे की जरूरत पड़ी है अल्ला ताला ने इनसानी फित्रत में प्यार और महबबत रखी है बाज लोग जानवरों से बेहत लगाव रखते हैं खासतोर पर पालतू जानवरों से और अक्सर देखा गया है कि इनसान और जानवरों की दोस्ती इतनी मिशानी साबित हो जाती है कि जानवर अपने मालिक से महबबत में अपनी जान से भी गुजर जाता है लेकिन अपने मालिक पर कभी भी आच नहीं आने देता मगरीबी मुआशरे में तो जानवरों के साथ लगा वे एक आमसी बात है और वाम पर बिल खुसुस कुत्ते और बिल्यों की महबत के कई दास्तान भी मौजूद है बिर्टैनिया के हवाले से एक मशूर कहावत है कि मगरीबी औरत अपने शोहर को कुछ समझे ना समझे लेकिन अपने कुत्ते को अपने सरकात ताज समझती है इसी वज़ा से अमेरिका और बिर्टैनिया में घोडे को एक वफादार दोस्त समझा जाता है और प्यारे दोस्तों आपको जानकर ये बेहत हैरत होगी कि बिर्टैनिया में अक्सर जवान लड़कियां घोडे पालने के शौकीन होती है और कुछ बिर्टैनियन लड़की तो इस शौक से हद से ज़्यादा गुजर जाती है और ऐसे में ऐसे ऐसे किस्से और कहानी सुनने को मिलते हैं कि जिन पर यकीन करपाना बहुत मुश्किल होता है घोडे बड़े वफादार और साथ निभाने वाले जानबरों में शुमार होते हैं लेकिन किसी औरत का हर वक्त अपने घोडे के साथ रहना नुकसान दे भी सावित हो सकता है और दोस्तों बिटैनिया में ये भी दिखा गया है कि ऐसी जवान लड़कियां जो की जिन से हैजान में मुब्तिल्ला होती है वो घोडा पाल कर अपना वक्त गुजारनी की कोशिश करती है इंगलेंड और फ्रांस में इस किसम के 20 उमार वाक्यात रिपोर्ट हो चुके हैं कि जवान लड़कियां घोडों के साथ शर्मनाक हरकते करती पाई गई है तो ऐसे में हम आपको एक नौजवान और उसके पालतु घोडे की तास्तान सुनाते हैं जिसको सुनकर आपके भी होश उड़ जाएंगे दरसल प्यारे दोस्तों इंगलेंड में रहने वाली एक जवान लड़की जिसका नाम कैथलीन है उसने कई महंगे महंगे घोडे पाल रखे हैं क्योंकि ये एक अमीरजादी लड़की है इसलिए उसके शौक भी निराले है कैथरीन ने लाखों डॉलर खर्श करके एक अस्तबल भी तयार करवा रखा है जिसमें अर्भी नसल के नायाब खोडे भी शामिल है कैथरीन नामी इस नौजवान लड़की के घोडे का नाम होराइजन है और ये होराइजन नामी इस घोडे से इतनी महबत करती है कि इसने इसके लिए स्पेशल एक कमरावी बनवा रखा है जहांपर ये और उसका पालतु घोड़ा हर रात सोते रहते हैं और प्यारे दोस्तों इसकी इन हरकत पर कई लोगों ने मश्कोक निगाऊं से भी इसको देखते हैं और कहते हैं कि कैथरीन ने इस घोड़े के साथ शर्मनाग तालुकात काईम कर रखे हुए है और कैथरीन अपने पालतु घोड़े के लिए चीन से रुजान रखती है यही वज़ा है कि हर रात कैथरीन अपने घोड़े के साथ सोना पसंद करती है लेकिन इसके बरहक्स से कैथरीन ने बहुत मरतबा सोशल मीडिया पर इस ख़बर की तरकीत करते हुए बताया कि ऐसा कुछ भी नहीं है और वो सिर्फ अपने घोड़े को एक पालतू जानवर के तौर पर पाल रही है अंदर क्या सच है? इसके बारे में कोई नहीं जानता इस हवाले से दोस्तो आपकी क्या रहा है इसके बारे में हमें कमेंट बॉक्स में लाजमी बताईएगा दोस्तो यौरोप में जानवरों के सायथ महबबत भरा सुलो किया जाता है और वहाँ का हरवासी जानवरों से बेंताहा महबबत और शक्वत और उनसियत रखता है और हमारे मौशरे में ये रुझान इतना आम नहीं हमें से बेशतर लोग तो इनसानों से लगाव तक नहीं रखते तो जानवर तो फिर भी दूसरे दर्जे की मखलुकात है कुत्ते को देखकर पत्थर फेकना, लात मारना, बिल्यों की दुम मरोडना, मासुम चिडियों को सताना मुक्तसर बेशुबान जानवरों को तंग करना हमारे यहां तो ये आमसी बात है लेकिन प्यारे दोस्तों, अभी भी मौश्टरे में ऐसे लोग मौचुत है जिसमें इनसानियत पाकी है और वो जानवरों से हम दर्दी रखते हैं मालिकान अपने पालतू जानवरों को नहायत महपत और नफासत से पालते हैं सारा साल महनत करते रहते हैं उनके खाने, पीने, आराम और अशाइस का भी बहुत ज्यादा खायल करते हैं और बिल्कुल इसी तरह कुछ को परिंदे पालने का बहुत शौक होता है मुक्तलिब मुबालिक से नायाब और कीमती परिंदे मगवाते हैं अपने अन्मोल शौक को पूरा करते हैं हमारे प्यारे नबी सलललाहो ताला अलेही वसल्नम ने भी जानवरों के साथ शफकत से पेशाने का हुकम दिया है और उन्हें अजियत पहुचाने से मना फर्माया है अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक शरूर करे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी वीडियो को बस ऐसे ही अपना प्यार देते रहे तो आज के लिए बस इतना है असलाम अलेकुम अल्ला हाफिस